हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Dun Automation Academy में और हम डिस्कस कर रहे हैं designing and simulation of PV systems. Last video में हमने देखा था टाइप ऑफ पीवी मॉड्यूल्स और howpvsystemworks और ये इसके बारे में डिस्कस किया था। आज हमारे पास है आपका चार्ज कंट्रोलर्स और कितने टाइप के चार्ज कंट्रोलर्स होते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे और जो सबसे टॉप मोस्ट अभी जो चल रहा है वो कैसा है और वो कैसे वर्क करता है उसकी की डिटेल हम जो डिस्कस करेंगे। तो चार्ज कंट्रोलर्स पीवी सिस्टम्स के लिए हमारे पास जो टाइप ऑफ चार्ज कंट्रोलर्स पहले जो आते थे आपका अनकंट्रोल्ड चार्ज कंट्रोलर्स हमारे पास आते थे, फिर लीनियर चार्ज कंट्रोलर्स हम लेके आए, फिर आपका पीडब्ल्यूएम का चार्ज कंट्रोलर्स और आफ्टर that आप MPPT charge controllers. Actually charge controllers की रिक्वायरमेंट क्यों है? Charge Controller बेसिकली हम अपने जो स्टोरेज है बैटरीज को चार्ज करने के लिए यूज करते हैं, तो उसका एक सीक्वेंस हमारे पास होता है कि आपको जो है बैटरी को ओवर चार्ज नहीं करना है। और जो सबसे पहले जैसे इसमें अनकंट्रोल्ड Charge Controller है, तो पहले जो चार्ज कंट्रोलर आते थे उनकी इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि वो जो आपका जो ओवर चार्ज सिस्टम को ना करे, अगर बैटरी हमारी ओवर चार्ज हो रही है तो उसको वो कंट्रोल नहीं कर सकते थे, इसीलिए वो आपका अनकंट्रोल थे। उसके बाद लीनियर चार्ज कंट्रोल कंट्रोलर्स आए, उसको उन पर फोकस किया, फिर पीडब्ल्यूएम चार्ज कंट्रोलर्स आए, और जो लेटेस्ट हमारे पास है वो है आपका एमपीपीटी। ये सबसे टॉप मोस्ट है। और अब जितने भी कंट्रोलर्स आते हैं, जितने भी आपका या इन्वर्टर्स आते हैं या फिर आपके चार्ज कंट्रोलर्स आते हैं, सारे सारे जो एमपीपीटी बेस्ड होते हैं। और अभी मैंने आपको जैसे पहले, पहले वीडियो में बताया था कि अब चार्ज कंट्रोलर्स का यूज नहीं होता है, उसका जो यूज है वो आपका इन्वर्टर के अंदर ही होता है और, अ, एमपीपीटी जो है वो आपका इन्वर्टर के अंदर होता है। और मैं आपको दिखाऊंगा अभी भी कैसे जो आपको दिख जाएगा वो। तो ये आपका कुछ एक स्ट्रक्चर है आपका जो है बेसिकली, अ, एक फोटो, और ये आपका सोलर चार्ज कंट्रोलर का, और ये आपका पीडब्ल्यूएम बेस्ड चार्ज कंट्रोलर है। तो हमको इतना फोकस इस पे नहीं करें क्योंकि ये लेटेस्ट है नहीं। यहाँ पे एमपीपीटी चार्ज कंट्रोलर्स पे हम आते हैं। MPPT that mean maximum power point tracking. इस पे बहुत सारा काम होता है, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जो पावर सिस्टम से एमटेक कर रहे हैं वो इस पे, अ, अपना थीसिस भी कंप्लीट करते हैं और ये बहुत पॉपुलर है। और इसमें आपका बहुत सारा काम है। मैक्स, देख, देख, उसका, उसका नाम ही आप सुनोगे, maximum power point tracking system क्या करता है आपका। MPPT is electronic device which maximize PV module output under varying operating conditions. यहाँ पे आपका जितनी भी कंडीशन अगर वेरी हो भी रही है तो क्या करेगा, मैक्सिमम आउटपुट लेने की कोशिश करेगा जो आपका पूरा पैनल लगा हुआ, पूरा प्लांट है उससे। इसीलिए इसका यूज बहुत ज्यादा होता है। पीवी से पीबी जो, पी, एमपीपीटी है, automatically find a PV operating point to obtain the maximum DC power output. यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि वो ऑटोमेटिकली करता है, मतलब बेसिकली ऑटोमेटिकली उसके अंदर कुछ हम स्ट्रक्चर बनाएंगे, इस तरीके का एक प्रोग्राम उसमें अंदर है, इस तरह के कंपोनेंट उसके अंदर लगाए गए हैं कि वो क्या करेंगे, आपको मैक्सिमम आउटपुट फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो इसीलिए जो सबसे पॉपुलर आजकल है वो आपका एमपीपीटी चार्ज कंट्रोलर्स हैं।
इस टाइप का आपका एमपीपीटी Charge Controllers आपको मिल जाएंगे और ये वो वॉल माउंटेड है और इसमें भी दो, जैसे आपका ग्रिड हम पर बाद में देखेंगे तो उसमें भी आपका ये आता है। और जो हमारे पावर प्लांट पे लगा हुआ है वो आपका यही है आपका इन्वायरो जीटीआई और हेवल्स का। तो एमपीपीटी में क्या होता है बेसिकली, एमपीपीटी लिखा हुआ है आपका एमपीपीटी, इसमें तो इसकी डेटा शीट में एमपीपीटी लिखा हुआ है। यहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ इनपुट्स हमारे कितने हम दे सकते हैं, तो एमपीपीटी भी जैसे आपका single MPPT, dual MPPT, three MPPT, four MPPT, five MPPT, ten MPPTs वाले आते हैं। तो उसमें क्या होता है आपका कि उतने कनेक्शन आप यहाँ दे सकते हो, क्योंकि आप देखोगे अगर कोई स्मॉल जैसे हमारा थ्री के थ्री किलो वाट का हमारा solarplant है तो उस केस में हमारे पास सिंगल एमपीपीटी वाला है। अगर उससे ज़्यादा हमारे पास होता तो हम जो है आपका ईच रो ईच टेबल्स की जो है वो कनेक्शन लेकर के जो है वो एमपीपीटी में इस पावर उसमें दे देते हैं। तो ये एक अलग कॉन्सेप्ट है और बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है इन्वर्टर के बारे में, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे डिटेल्स में। और ये दूसरा वाला हमारे पास है, ये भी आपका वही है एमपीपीटी कंट्रोलर्स, और इसमें भी आप जो है प्लग इन कर सकते हैं। तो बेसिकली इसका स्ट्रक्चर क्या रहता है आपका, यहाँ पे जो दो पिन्स आपको दिख रही है, यहाँ पे हम सोलर से इनपुट लेके आते हैं, ठीक है। उसके बाद जो हमारा ये वाला आउटपुट, ये वाला, ये बेसिकली जो है वो आपके ग्रिड पे जाता है। और जो आपके इन्वर्टर से रहते हैं वो आपका जो है वो अभी जो पहले वाले तो वो ट्रांसफार्मर वाले आते थे, अब वो आपका ट्रांसफार्मर लेस वाले जो इन्वर्टर आते हैं, ठीक है। तो अभी आपको थोड़ा बहुत अलग लग रहा होगा क्योंकि जो घर में आप इन्वर्टर देखेंगे वो अलग होते हैं और जो हमारे यहाँ सोलर्स में अलग होते हैं वो अलग होते हैं। तो thank you for watching. Next video में हम बात करेंगे बैटरीज के बारे में, टाइप ऑफ बैटरीज के बारे में। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.